हबो ग्लोबल हेल्थ केर प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा जनहित में जारी अपने बच्चों को रोज खिलाते हो हाँ यह कुड़ा नहीं खाना है पागल है कि मेरे बच्चे तो रोज सुबशाम खाते हैं इसे तो आंटी जी लगता है आपके बच्चे दुनिया में जल्दी नहीं रहेंगे तो बार-बार कूड़ा बोले जा रहा है तो एक बात बता है तो इसे कूड़ा क्यों बोल रहा है क्या है ना अंटी जी मेरे भाई की प्राइवेट नौकरी लगी थी शहर से भार तो घर का खाना तो मिलना नहीं था उसे तो वो रोज दिन में आपके ये मोमोज, चाउमिन ये सब खाता था वो जिसकी वज़ा से उसको कैंसर हो गया और वो अब इस दुनिया में ही नहीं रहा इसलिए मेरे और मेरे घरवालों के लिए ना ये सारा खाना पूड़े से कम नहीं है अब बच्चों को तो खाली खाने में स्वाद ही दिखता है उन्हें तो नहीं समझ में आता ना कि ये खाना उनके लिए कितना नुकसान डायक हो सकता है लेकिन आप तो मा हो आप तो उन्हें समझा सकती हो बता सकती हो उन्हें इस जहर से बचा सकती हो बगवान ना करे आंटी जी जो हमारे परिवार के साथ हुआ वो किसी के परिवार के साथ हो इसलिए आंटी जी जितना जिल्दी हो सके इस जहर से अपने बच्चों को बचाईए वरना यह जहर सिर्फ उस बच्चे को ही नहीं पूरे परिवार को उप्रबाद करके रखतेगा जैसे हमारा परिवार होगा मेरे भाई के बिना यह भगवान मैं अपने बच्चों को यह सब खिला के बिमार कर रही थी आज के बार न मैं भी अपने बच्चों को नहीं खिलाऊंगी और तू सच कह रहा है आज समय अपने बच्चों को अपने हाथ का खाना खिलाऊंगी उनको छूने तक नहीं दूँगी और इसकी सही जगा ये दस्तवीन है ये मातो समझ गई भला आप कब समझेंगे इसी अगस्त में हमें राजने गुलामी से आजादी तो मिल गई थी स्वात के गुलामी से आजादी के इस अभियान में हमारा साथ दे आपका हबो ग्लोबल हेल्थ केर